नमस्कार दोस्तों, पुने हाजर हैं आपी के लोक प्रिये चैनल ओम मेस्टो वास्तों में 23 मिथुन राशी, मिथुन लगन जैमनी के दोस्तों के लिए कैसा रहने वाला है इसको उर्दू में बुर्जे जोजा भी कहते हैं आपको अगर अपना लगन नहीं पता तो नाम के अनुरूप जान लीजिए कि आप मिथुन से हैं का की कू के घड़ा छा के को हा अगर इन अक्षरों से आपका नाम शुरू होता है तो आप मिथुन राशी या लगन के जातक हैं ये वीडियो आपके लिए है 2020 में क्या लेकर आया है स्वास्ते के संबंद में बात करें तो थोड़ी चिंता बढ़ सकती है अनावशक खर्चों पर नियंतरन करें क्योंकि आपको पैसा बहुत मिलने वाला है भूमी, मकान, वाहनी, वाहन, गाड़ी बगरा के क्रेव इक्रेश से सफलता मिलेगी कारे शेतर जो भी है आपका उसमें ज़्यादा परिशम करें रिजर्ट बहुत पॉजिटिव आएगा विवाईक जीवन में सुक शान्ती बनेगी बच्चों की सिक्षा के लिए थोड़ी सी भाग दोड़ करनी पर सकती है फाइनेंस, बीमा, बैंकिंग का काम करते हैं तो थोड़ा संबल के करिएगा मीन राशियों के जो दोस्त हैं मालने की 2023 उनके लिए खोशियों की सौगात लेकर आया है शेर बजार से भी लाब होगा आपको बताते हैं थोड़ा सा आपके बारे में मित्वन लगन के लोग कैसे होते हैं बहुती कुशागर बुद्धी होती है उत्तम बोलने वाले होते हैं बुद्ध की राशी है वारता लाप में बहुत कुशल होते हैं च्छान बीन कर काम करते हैं यानि कोई भी बात सोच विचार करते हैं सरल जीवन होता है चंचल सा बा होता है कठिन विश्यों की वियाख्या भी बड़ी असानी से कर लेते हैं इनके अंदर ये बड़ी क्रोध कम आता है लेकिन जब आता है तो एका एक आता है और चरम सीमा पर पहुंच जाता है लेकिन जितनी तेजी से आता है उतनी तेजी से वो ठंडा भी हो जाता है पड़ाई लिहाई के कामा में बहुत उत्तम रहते हैं लिखने का भी इनको अच्छा शौक होता है गुरू शनी राउकेतु की जो बदलाव आएंगे इस 2023 में उससे आपके जीवन में खुशियों के सौगात बढ़ने वाली है गुरू की बात करते हैं सबसे पहले मीन राशी से निकल कर आगे बढ़के मेश राशी जो मंगल की है और आपके लाप के भाव में बैठी है वहां पहुंच रहे हैं तरक्की देंगे जॉब देंगे नया बिजनस देंगे लाप देंगे शेयर से लाप हर तरह से लाप ही है अभी तक आपके रोजगार भाव में बैठेंगे 22 अपरेल तक जॉब में काफी कुछ दे के जाएंगे और उसके बाद तो धन का लाब मिलना है 22 अपरेल के बाद ये लाब का भाव होता है तो लाब में बृद्धी करेंगे और इनकी दृष्टी भी होती है पांचमी दृ दृष्टी है वो धन के भाव पर पढ़ रही है सात्मी दृष्टी परिवार के भाव पर पढ़ रही है तो ये भी दोनों में बढ़ोत्री होगी गर परिवार में बृद्धी होगी इसी प्रकार जो धाई साल तनाव के दिन थे आपके शनी के कारण शनी की धाया शनी के क भग्य भाव में आ रहे हैं। भग्य भाव में बड़ोत्री करेंगे। राहु जो हैं अभी आपके लाप के भाव में बैठे वे हैं। और इसके बाद 30 अक्तूबर को ये निकलने वाले हैं लाप के भाव से उल्टे चलते हैं। मीन में आ जाएंगे रोजगार के भाव में। राजनिती करते हैं पहुच चमकने वाली हैं। और के तू चौते भाव में हैं वहाँ पर भाव अपना डालेंगे। अब हम बात करते हैं स्वास्ते की। स्वास्ते की दृष्टी से अगर देखें तो पिछले सालों की तुलना में क्योंकि छटे बाव पर हमने बताया आपको दृष्टी पढ़ रही है। श्यनिकी स्वास्ते आपका बैटर होने वाला है, अच्छा होने वाला है। जो पहले की समस्यां थी, बिमारियां थी, जिनसे आपको अभी तक परिशानियां चल रही थी, को रिजल्ट नहीं आ रहे थे। वो सब कुछ आपको आपके फेवर में जाने वाले हैं, आपको अच्छा लाब मिलने वाला है। स्वास्ते आपका उत्तम रहेगा। वित्ये, फाइनेंस, फाइनेंस के द्रिश्टी से भी ये बहुत उत्तम है। फाइनेंस का भाव आपको बताया, दस्मा होता है, लाब का होता है, धन का भाव होता है, तीनों पर अच्छे परभाव पढ़ रहे हैं, पराकरम भाव भी आपका एनरजिटिक हो रहा है, और अच्टम पर ढईया समपत हो गई शनी की, तो खर्चों में भी कमी आ जाएगी, आए ब्रिदी होगी, बस निवेश कर रहे हैं, बस सोच समझ के करिए, फाइदा बहुत होने वाला है, शेर से लाब होगा, जो भी आपको संभावना बढ़ रही है, अपरेल में, शेर बाज परिवार का भाव होता है, परिवार से अच्छे रिलेशन होंगे, मांगले कारे होंगे, लड़कियां और लड़के अगर विवा की परतिक्षा कर रहे हैं, तो इस वर्ष विवा का पूरा योग बनने वाला है, मितुन के दोस्तों, पंचम भाव है, संतान का रुकावट परिवार का रही थी, संतान में दूरोने वाली है, कैरियर के दिरिश्टी से बहुत अच्छा समय है, ट्रांसफ़र होगी प्रमोशन के साथ, कैरियर और प्रमोशन और परफेशन के दिरिश्टी से जो पिछले दो साल आपको खराब हो रहे थे, शनी के कारण, वो दूरो हो सकता है, कोई मैनेजरियल कैडर आपको मिल जाए, वेपारी वर्क के लिए भी बहुत उत्तों है, दो तिन साल जो मैनत कर ली पिछली, बहुत समय साय आ रही थी, साब दूर होने वाली है, वेपार विस्तार होने का अच्छा योग बन गया है, चिंता नहीं करें, वेजन बहुत ही अच्छा है दोस्तों, चटे भाव पर अच्छी दृष्टी दिखरी थी, कम्पेटिशन का भाव है, आपके लिए थोड़ा जोर लगा लो, कोई कम्पेटिशन की तैयारी कर रहे हो, गौर्मेंट के एक्जाम की, किसी एंटरेंस एक्जाम की सफलता मिलने की पू तरह के अच्छे अपसरा रहे हैं, लेकिन हो सकता है ये सब चीज़ें आपको ना मिल पाएं, उसका कारण है लगन पत्रिका के अंदर कुछ ग्रहे नीच राशी के होंगे, कुछ ग्रहे कुरूर ग्रहों से दृष्टी गत होंगे, कुछ त्री भाग त्रिक भाव में अच्छ धारन कर लें, शनी और ब्रस्पती के लिए ओम संग शनेश्वराय नमा ये जाप कर लें, और ब्रस्पती के लिए ओम भ्रम ब्रस्पते नमा इसका जाप कर लें, नित्य प्रती भगवान शिव की पूजा और अराधना करें, आपकी हर तरह की मुराद पूरी होग कोई विशेश चानकारी की आवशिक्ता है तो आप हमें WhatsApp कर सकते हैं नमबर उपर आ रहा है एक प्रशन लिख कर भेजिए पूरी निष्ठा के साथ आपके उस प्रशन का उत्तर देंगे निवेदन जरूर करेंगे प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें एक लाग सब्सक्राइबर होने में बहुत थोड़ास बचा है जोड़ लगा दीजिए प्लीज तन्यवाद नमोना वैन